Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Guys, सभी बच्चों का, सभी हमारे जो भी अभ्यर्थी यहाँ पर तैयारी करने आए हैं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को बहुत बहुत प्रणाम। और आज हम यहाँ पर क्या स्टार्ट करने वाले हैं, पहले मैं बैच का नाम बता दूं मित्रों। ये जो बैच चल रहा है, ये बैच चल रहा है युवराज बैच। ओके, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, ये हमारा युवराज बैच है। इसके लिए अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप लोग जाना चाहें तो देख लें। और इसमें हम बेसिक कवर करते हैं, इसमें केवल हम बेसिक जो कंसेप्ट्स हुआ करते हैं वो लिया करते हैं। तो आज युवराज बैच की क्लास नंबर दो है और आज का टॉपिक है बेसिक maths का। आज का टॉपिक है क्या? बेसिक मैथ का। और इस maths में हम जो है डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, जैसे कि हो गया आपका सैनिक स्कूल हो गया, ओके, <clears throat> सैनिक स्कूल हो गया है आपका, आपका नवोदय विद्यालय हो चुका है, एनवीएस हो चुका है, आपका mp patwari, आपकी <clears throat> छोटी-छोटी जो परीक्षाएं होती हैं पोस्टल के एग्ज़ाम्स, इनके लिए हम यहाँ पर आपकी तैयारी करवाते हैं। तो आइए, आज का हमारा टॉपिक क्या है भाई साहब? आज का जो हमारा टॉपिक है उसका नाम लोग आप लोग स्लाइड में बढ़ा रहा हूँ मैं। आज के टॉपिक का नाम लिखिए, आज के टॉपिक का नाम है MENSURATION। <clears throat> ओके, तो MENSURATION क्या है? MENSURATION का मतलब है मेजरमेंट। MENSURATION का मतलब मेजरमेंट, मतलब हमको किसी चीज़ को नापना है।
Measurement.
Okay, so this chapter is related to measurement actually, मतलब इस चीज़ का मतलब हमको किस चीज़ को मापना है। तो किस चीज़ को मापना भाई? हमको डिफरेंट फिगर्स को मापना है। किसको मापना है?
Different figures.
डिफरेंट फिगर्स को। और कौन से फिगर? Plane figures. कौन से फिगर्स?
Plane figure.
Plane figures. देखिए, कुछ फिगर होते हैं जो थ्री डी में होते हैं, जो इसको मैं बना नहीं सकता हूँ, जो बाहर आते हैं बोर्ड के। बट कुछ फिगर जो होते हैं जिनको आप अपने प्लेन के अंदर बना सकते हो, उन फिगर्स को आप बोलते हैं क्या? तो उनको हम बोलते हैं प्लेन फिगर, इन्हीं को प्लेनर फिगर बोलते हैं, या उन्हीं को टू डी फिगर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इन्हीं को?
Two D figure.
टू डी फिगर, क्योंकि आपकी ये प्लेन के पेपर के अंदर होते हैं। बट जो चीज़ें प्लेन के पेपर के अंदर नहीं बनाई जा सकती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? Three D figure. ओके, जैसे थ्री डी फिगर मतलब कि एक कोन, एक क्या? कोन। तो जैसे आइसक्रीम का कोन होता है, ये देखिए मैं दिखा रहा हूं आपको, ये ऐसा होता है, ये मतलब ऐसा आपको दिख रहा है, बट एक्चुअली देखिए अगर आप कोन को पेपर में रखेंगे तो वो पेपर में ऐसे नहीं बनेगा, यस और नो, वो बाहर आएगा, उसका कुछ हिस्सा कहाँ आएगा?
बाहर।
बाहर आएगा। तो इस तरीके से बस मैं इसको दिखा रहा हूँ, है ये थ्री डी फिगर। तो यहाँ पे हमको थ्री डी फिगर की बात नहीं करनी, यहाँ पर हमको किसकी केवल बात करनी है? टू डी फिगर की। और टू डी फिगर को हम मेजरमेंट करेंगे तो भाई क्या-क्या मेजरमेंट करना है, आइए देखते हैं। टू डी फिगर में सबसे पहले हमारे पास क्या है? टू डी फिगर में हमारे पास है ट्रायंगल। क्या है सबसे पहले?
Triangle.
ट्रायंगल। तो हम डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रायंगल की बात करने वाले हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हमारे पास ये जो आपके सामने दिख रहा है ये ट्रायंगल है। अगर ट्रायंगल में पहला ट्रायंगल हमारे पास कहलाता है जिसकी तीनों साइड अनइक्वल हो, मतलब ये है ए, इसका नाम लेते हैं ए बी और ये लेते हैं ट्रायंगल का नाम होता है ए बी सी। तो इस ट्रायंगल को हम पढ़ते हैं triangle A B C.
A plus B plus
क्या बोलते हैं? Triangle A B C.
A B
<clears throat> Okay, इसकी एक साइड कितनी है ए बी, एक साइड कितनी है बी सी और एक साइड कितनी है ए सी।
A C.
तो ये ट्रायंगल की तीन साइड्स होती हैं। ट्रायंगल की तीन जो साइड्स हुआ है यहाँ पे, कौन कौन सी साइड्स हैं? ये एक साइड है ए बी, एक साइड है बी सी और एक साइड है ए सी, या सी ए बी बोल दें, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। आपको जैसा बोलना हो आप बोल दें, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए, यदि ट्रायंगल की तीनों साइड अगर आपस में इक्वल नहीं है, अगर ट्रायंगल की तीनों साइड आपस में इक्वल नहीं है, मान लीजिए ये थ्री है, ये फोर है और ये मान लीजिए सिक्स है।
नहीं है।
क्या ये थ्री है, फोर है, ये सिक्स है।
सिक्स सिक्स
तो आप देखिए क्या ये आपस में इक्वल है? नहीं है। तो इक्वल नहीं होने पर ऐसे ट्रायंगल को हम बोलते हैं स्केलन ट्रायंगल।
नहीं है।
क्या बोलते हैं?
Scalene triangle
जी हाँ, ऐसा ट्रायंगल जिनकी तीनों भुजाएँ तीनों साइड्स इक्वल ना हो, उनको हम क्या बोलते हैं?
scalene
scalene triangle. इसी में हिंदी में इसे बोलते हैं विषम बाहु त्रिभुज। क्या बोलते हैं हिंदी में?
विषमबाहु त्रिभुज।
विषम बाहु त्रिभुज, यानी कि विषम मतलब कि अलग अलग बाहु यानी भुजाएँ, जैसे कहते हैं ना बाह उठा लो तो बाहु, समझ गए ना, विषम बाहु यानी कि अलग अलग साइड्स वाली, इसकी साइड तीनों की क्या क्या है? अलग अलग। So this is called scalene triangle. क्या बोलते हैं इसको?
Scalene
scalene triangle. चलिए तो अगले ट्रायंगल की बात करते हैं। अगले ट्रायंगल जो मजेदार ट्रायंगल है, देखिए अगले ट्रायंगल में दो साइड्स आपस में इक्वल हैं। ये देखिए दोनों साइड आपस में क्या है? इक्वल है।
इक्वल
मान लीजिए ये भी छह सेंटीमीटर की और ये भी कितने सेंटीमीटर की है?
छः सेंटीमीटर
छह सेंटीमीटर की, बट ये थोड़ी सी बड़ी दिख रही है। ये कितने सेंटीमीटर की है? एट सेंटीमीटर की।
एट सेंटीमीटर
तो ये ए है, ये बी है और ये क्या है? सी है। तो आप कहेंगे कि भैया ए बी और ए सी आपस में क्या है? इक्वल हैं। तो ऐसे ट्रायंगल को हम क्या बोलते हैं? ऐसे ट्रायंगल को हम बोलते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। क्या बोलते हैं?
आइसोसेलेस
जी हाँ, आइसो मतलब सेम, आइसो मतलब same, celes, S C A L E S, isosceles triangle, isosceles triangle.
same triangle
इसे हिंदी में बोलते हैं समद्विबाहु। सम मतलब बराबर, द्वि मतलब दो, बाहु मतलब भुजाएँ। तो in English it is called isosceles triangle. इसकी दो साइड इक्वल हैं और तीसरी साइड इक्वल नहीं है। ओके, ये हो गया आइसोसेलेस ट्रायंगल। तीसरी जो ट्रायंगल टाइप का होता है, तीसरे टाइप का ट्रायंगल जिसकी तीनों साइड इक्वल हुआ करती है।
equivalent triangle
no no no, गलत बोल गए भाई साहब, इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विवेलेंट नहीं, इक्विलेटरल ट्रायंगल। ये जैसे इसकी साइड है, मान लो ये भी एट सेंटीमीटर है, ये भी कितने सेंटीमीटर? एट सेंटीमीटर, और ये भी कितने सेंटीमीटर? एट सेंटीमीटर। तो ऐसा ट्रायंगल कहलाता है इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्या कहलाता है? Equilateral triangle.
triangle
बच्चों आपको <clears throat> ये तो हो गई ट्रायंगल के टाइप। ये क्या हो गया? ट्रायंगल के type.
type
अब मैं आपको बताता हूँ एक नई चीज के बारे में जिसका नाम है भाई साहब एंगल। क्या नाम है?
angle
angle. अरे ये एंगल क्या होता है भाई, कौन बताएगा मेरे को एंगल क्या होता है? चलो बताओ भाई युवराज, एंगल क्या होता है?
दो दो लाइंस के बीच।
में जितना स्पेस होता है उसको एंगल।
ओ ना ना ना, तो ये तो तुमने गलत बोल दिया। देखो एक ये लाइन ये है, एक लाइन ये लाइन है, तो आप कहोगे इसके बीच का स्पेस ये एंगल होता है क्या? नो, ये स्पेस नहीं होता है। देखो जी, एंगल समझने के लिए तुम्हारे पास दो लाइन होनी चाहिए। एक लाइन जिसको बोलते हैं हम फिक्स्ड रे, क्या बोलते हैं जिसको हम?
फिक्स्ड रे।
फिक्स्ड रे। अब आप बोलोगे सर ये लाइन से रे का नाम आपने क्यों ले लिया? देखिए रे का मतलब ये होता है जो एक ही तरफ आगे बढ़ती है। किस तरफ आगे बढ़ती है?
एक ही तरफ।
एक ही तरफ। समझना, मैं डायग्राम बना रहा हूं आपके सामने तो आपको समझ में आएगा आगे रे और लाइन में क्या अंतर है। देखो ये जैसे मान लो ये किसी लाइन का स्टार्ट है, क्या बोलते हैं?
स्टार्ट।
स्टार्ट है, ओके, स्टार्टिंग पॉइंट है। और ये देखो ये चीज है, इसको बोलते हैं बेटा रे। क्या बोलते हैं इसको?
रे।
रे। अगर कोई रे दोनों तरफ बढ़ रही है तो उसको बोलते हैं बेटा लाइन। क्या बोलते हैं उसको?
लाइन।
और किसी लाइन का जो टुकड़ा होता है, ओए भाई ये देखिए ये कोई लाइन है, ओके, इस लाइन का नाम, ये लाइन जा रही है, किसी लाइन का टुकड़ा ले लो पी और क्यू, तो ये कहलाता है लाइन सेगमेंट। क्या कहलाता है?
Line segment.
Line segment. तो ये रे मतलब रे जो होती है एक ही तरफ चलती है, रे कहाँ तरफ चलती है?
एक ही तरफ।
और लाइन जो होती है इधर भी चलती है और इधर भी चलती है। जैसे आपकी रोड होती है, इधर भी जाती है, इधर भी जाती है और पीछे भी जाती है और आगे भी जाती है, जाती है ना रोड दोनों तरफ, यस और नो?
Yes.
हाँ, तो ये होती क्या, ये कोई रे। और रोड का कोई भी टुकड़ा ले लो या किसी भी लाइन का कोई भी टुकड़ा ले लो तो उसको बोलते हैं लाइन सेगमेंट। क्या बोलते हैं?
Line segment.
Line segment. तो चलो आ जाओ बात करते हैं भाई फिक्स रे के बारे में। तो ये कौन सी रे है भाई साहब? ये एक फिक्स्ड रे है। कौन सी रे है ये?
Fixed.
Fixed ray. अब फिक्स्ड रे के सापेक्ष में अगर आप मान लो इसके ऊपर कोई दूसरी रे है, वो यहां पर है, ओके, वो कहां पर है? यहां पर है। फिक्स्ड रे के रिस्पेक्ट में ये कितना रोटेट हुई है, कितना रोटेट हुई मतलब कितना घूमी है, कितना ये, जी हाँ, तो रोटेशन को बोलते हैं एंगल।
घूमी।
मतलब what is angle? Angle is the amount of rotation. Amount of, हाँ, रोटेशन की मात्रा, भैया कितना घूमे हुए हो, अमाउंट ऑफ रोटेशन।
rotation.
समझ में आया ना? जैसे मान लो भाई साहब आप जो है आप घड़ी देख रहे थे, ओके, आप क्या देख रहे थे? घड़ी देख रहे थे। घड़ी में आपके पास में जो है कांटा यहाँ पर था, कांटा यहाँ पर किस पर था? नौ पर था। किस पर था?
नौ पर।
नौ पर कांटा था, समझ गए ना, मिनट का कांटा नौ पर था। फिर उसके बाद आपने देखा थोड़े समय के बाद जो है मिनट का कांटा चल करके किस पे आ गया? बारह पे आ गया। किस पे आ गया?
बारह पे।
तो भैया अमाउंट ऑफ रोटेशन कितना ट्रेवल किया इसने? इतना, समझ में आ गया ना, इतना ट्रेवल किया। क्लियर हो गया? तो इसको बोलेंगे यहां पर ये कहलाएगा एंगल। और अभी जानना नहीं जानिए इस एंगल के बारे में जानिए, ये एंगल जानते हैं कितने डिग्री है? 90 Degree.
Ninety.
कितने डिग्री है?
Ninety.
90 degree. जो एल शेप का एंगल जहां भी बनता है वहां पे कितने डिग्री होता है?
Ninety degree.
90 degree. कितना होता है?
Ninety.
Nine <clears throat> इसको बिल्कुल सही।
Right angle triangle.
तो 90 डिग्री वाला जो ट्रायंगल होता है, हमें यही जानना था कि 90 डिग्री वाले ट्रायंगल को हम क्या बोलते हैं। तो ये देखिए एक ट्रायंगल है और यहाँ पर ये एंगल कितने डिग्री है? 90 Degree है कि नहीं है?
Ninety.
और 90 डिग्री वाले ट्रायंगल का एक स्पेशल नाम दे दिया गया है, इसे बोला गया है राइट एंगल्ड ट्रायंगल।
Right angle triangle.
क्या बोलते हैं?
Right angle triangle.
right Angled triangle, ठीक है।
Triangle.
राइट एंगल ट्रायंगल, बिल्कुल सही, ये कहलाता है राइट एंगल ट्रायंगल।
Pythagoras chapter
अब देखो भाई ये कौन सी रे है, ये फिक्स रे है। कौन सी रे है? फिक्स्ड रे है। इसके ऊपर मैं मूवेबल रे को घुमा रहा हूँ। ये देखिए ये जो रे एंगल बना रही है, ये एंगल जो है ये 90 से कम है कि ज़्यादा है?
ninety से कम।
90 से कम है, कम है ना। तो यहाँ पर देखिए फिक्स रे का नाम क्या था, मान लो पहला ओपी था और फिर ये मूव करके चली गई OQ, yes और नो। तो ये जो एंगल है, अगर ये पॉइंट ओ है तो इस एंगल को कैसे पढ़ते हैं? POQ। क्या पढ़ते हैं?
P O Q
या QOP, जिस पर एंगल बनता है उसको बीच में लिखते हैं। तो कैसे लिखते हैं इसको? एंगल POQ, ये एंगल का निशान है, एंगल POQ।
Q Q
या कैसे लिखोगे? एंगल QOP, चाहे इसे POQ का नाम दे दो चाहे QOP का नाम दे दो, बात कितनी है बराबर ही, एक ही बराबर।
P एक
तो मेरे को ये देख के बताओ युवराज कि यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ये 90 डिग्री से कम है कि ज़्यादा है?
नाइन्टी डिग्री है।
यहाँ पर तो 90 है, ये वाला बताओ ना, ये 90 डिग्री से छोटा है कि बड़ा है?
ये वाला छोटा है।
बिल्कुल सही, ये वाला एंगल छोटा है। तो ऐसा एंगल जो 90 degree से छोटा हो उसको हम बोलते हैं एक्यूट एंगल।
Acute acute angle acute angle
किसको बोलते हैं? बिल्कुल, इसे क्या बोलते हैं? Acute angle. तो देखो इस ट्रायंगल में ये एंगल कितना है? 90।
ninety
अच्छा ये वाला बताओ 90 से छोटा होगा कि बड़ा?
बड़ा लग रहा।
बिल्कुल नहीं। कैसे हो जाएगा बड़ा भाई, ध्यान से देखो। अच्छा तुम यहाँ वाली लाइन है, ऐसी लाइन है, अगर 90 होता तो ये लाइन ऐसी नहीं होती, बताओ।
हाँ
तो ये तो छोटा हुआ ना, छोटा कम हो गया, बोलो यस और नो। तो ये भी क्या हुआ?
छोटा हो।
एक्यूट। ये भी क्या हुआ?
Acute acute
अच्छा ये भी क्या होगा बोलो? ये भी एक्यूट होगा। समझ में आ गया ना? ये भी क्या होगा?
acute
acute. तो ये कहलाता है एक्यूट एंगल। क्या कहलाता है ये?
acute angle
Acute angle. अगले एंगल के बारे में देखो बेटा, ये आपके पास में लाइन है, ये आपके पास में एक ये रे है, बोलो यस और नो।
हाँ।
अब इसके ऊपर एक रे घूमते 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 यहाँ पर पहुंच गई, ये देखो भाई। ओके, ये देखो, ये जो एंगल बन रहा है ये 90 से, ये 90 से बड़ा है, तो इसको बोलते हैं ऑब्ट्यूज एंगल।
Obtuse angle
क्या बोलते हैं इसको?
obtuse angle
Obtuse angle. Clear हुआ?
ninety से बड़े वाले।
बिल्कुल सही बात है। ये कौन सा एंगल है? Obtuse angle. तो मैं बोलूंगा आपसे 30 डिग्री कितना एक्यूट है कि ऑब्ट्यूज है?
एक्यूट
बिल्कुल सही, 30 डिग्री एक्यूट एंगल है। अगर मैं आपसे बोलूंगा 45 डिग्री क्या है, एक्यूट है कि ऑब्ट्यूज है?
एक्यूट
तो 45 डिग्री भी क्या है? एक्यूट। एक्यूट को मैं बता दूं बच्चों, हिंदी में बोलते हैं न्यून कोण। क्या बोलते हैं?
न्यून कोण
न्यून कोण। खैर एक्यूट एंगल से मतलब अपन इंग्लिश वाले हैं, और ऑब्ट्यूज मतलब 90 से बड़ा। मैं बोलूंगा आपसे 110 डिग्री, तो बताओ एक्यूट होगा कि ऑब्ट्यूज होगा?
ऑब्ट्यूज ऑब्ट्यूज
ये क्या होगा? ऑब्ट्यूज। <clears throat> आ गई बात समझ में? तो मेनली भाई साहब हमने टाइप ऑफ ट्रायंगल आपको पढ़ा दिए कि जो टाइप ऑफ ट्रायंगल होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं, आपको मैंने बताया, आइसोसेलेस बताया, आपको मैंने इक्विलेटरल बताया, आपको मैंने स्केलन बताया, आपको मैंने राइट एंगल ट्रायंगल बता दिया।
lateral
बता दिया कि नहीं बताया? ओके, अब आइए दी दोस्तों, हमारा जो टॉपिक था आज का जिसका नाम है पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल। क्या नाम है?
perimeter of Triangle.
जी हाँ, perimeter of triangle.
A plus B plus
अरे भैया perimeter का मतलब क्या होता है? जैसे मान लीजिए आपके पास कोई भी ट्रायंगल है, ट्रायंगल की बाउंड्री को ही perimeter बोलते हैं। ट्रायंगल की बाउंड्री को ही क्या बोलते हैं? Perimeter. मतलब कोई ट्रायंगल है उसकी बाउंड्री को ही perimeter कहा जाता है। जैसे मान लीजिए कोई ट्रायंगल है, ये है ए, ये है बी और ये है सी। इसकी perimeter मतलब इसकी बाउंड्री, तो इसकी ए बाउंड्री क्या है? ए बी है, ये क्या है? ए सी है और ये क्या है? बी सी है। तो टोटल ऐड कर दोगे तो पूरी बाउंड्री आ जाएगी इसकी perimeter, जिसको पी से डिनोट करते हैं, equal to A B plus A C plus क्या? बी सी। इसको A B plus A C plus B C.
B C.
बच्चों एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, ये जो कोना कहलाता है इसको हम बोलते हैं एंगल ए। क्या बोलते हैं इसे?
Angle A,
ये कोना कहलाता है एंगल बी और ये कोना कहलाता है angle C.
angle C,
Angle A, angle A के सामने की साइड होती है स्मॉल ए। क्या होती है?
small A, small B,
angle B के सामने की साइड होती है स्मॉल बी और एंगल सी के सामने की साइड होती है small सी।
small C,
तो आप चाहें तो perimeter को लिख सकते हैं small A plus small B plus small C, ठीक है ना।
small
और अगर आपको अच्छा लगे तो ये वाला इस्तेमाल करिए, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है ना।
नहीं,
तो ये हो गई ट्रायंगल की perimeter, ट्रायंगल की perimeter, ओके।
perimeter,
तो ट्रायंगल की perimeter क्या हो गई कि तीनों साइड का सम, तीनों साइड का सम।
सब,
अब perimeter के बाद आता है बच्चों सेमी perimeter. क्या नाम आता है?
सेमी perimeter,
जी हाँ, तो सेमी perimeter का मतलब होता है perimeter का आधा, perimeter का, हाँ, perimeter का हाफ, perimeter का हाफ।
जो perimeter आधा, हाफ,
तो आपके पास perimeter कितना था? पी, और पी का क्या कर दोगे? हाफ। तो ये क्या निकल जाएगा? सेमी perimeter. क्या निकल जाएगा?
semi perimeter,
semi perimeter. तो मान लीजिए आपके पास ये ट्रायंगल ए बी सी था, था ये क्या था? ट्रायंगल ए बी।
A B C,
इस वाली साइड का नाम मान लो स्मॉल ए, इस वाली साइड का मान लो नाम क्या? स्मॉल बी, और इस नाम का क्या मान लो?
small B, small C,
तो सेमी perimeter कितनी हो जाएगी? A plus B plus C upon two.
two, हाँ, बहुत,
समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हो गया। चलो एक एग्जाम्पल कर लेते हैं, एक देख लेते हैं एक एग्जाम्पल अपन, और उससे देखते हैं कि perimeter कितनी निकलेगी और सेमी perimeter कितनी निकलेगी। मान लीजिए आपके पास ये ट्रायंगल है ए बी सी और इसकी पैर, इसकी मैं बाउंड्रीज ले लेता हूँ। मान लो इसको मैं ले लेता हूँ बारह, इसे मैंने कितना ले लिया?
बारह, तेरह,
बारह, इसे मैंने ले लिया तेरह, ओके, और ये मैं ले लेता हूँ छः, कितना ले लेता हूँ?
छः,
छः। मुझे दो चीज़ें निकालनी है, एक तो निकालनी है perimeter और दूसरी निकालनी है मुझे इसकी सेमी perimeter.
इसकी perimeter और
तो perimeter इसकी कितनी निकालूंगा? बारह प्लस छः प्लस तेरह, बोले यस और नो। तो बारह और छः कितना हो गया? अठारह, और अठारह प्लस तेरह कितना हो गया भाई साहब?
अठारह
देखिए आठ और तीन ग्यारह हुआ, एक कैरी आ गई, एक और एक दो और एक कितना? तीन। तो अगर ये सबकी सब सेंटीमीटर में थी तो आंसर कितना आएगा? थर्टी वन सेंटीमीटर।
मीटर, नहीं,
कोई दिक्कत हुई क्या? तो आंसर कितना आएगा इसका? थर्टी वन सेंटीमीटर।
मीटर,
कोई ओके यस।
इस तरीके से हम <clears throat> इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं।
सॉल्व
ये तो निकाल ली पेरीमीटर। अब बोल दिया इसी क्वेश्चन में सेमी पेरीमीटर निकालना है, तो सेमी पेरीमीटर क्या होता है? पेरीमीटर का हाफ। पेरीमीटर का भैया अपनी पेरीमीटर कितनी निकली है?
हाफ
थर्टी वन, और upon में कितना?
thirty two
to. तो आंसर कितना आ गया? Thirty one by two centimetre.
metre.
चलो अपन को डिवीजन करना तो आने ही लग गया, सीख लिया, तो क्यों ना डिवीजन कर लिया जाए इसी बात पे। तो आइए भाई थर्टी वन में हम टू का डिवाइड करते हैं। ये लिखा थर्टी वन, ये लिखा टू, टू से कितने बार गया? एक बार।
बार
ये कितना उतना वन, अभी भी वन जिंदा है। टू फाइव ज़ा कितना? टेन, ये कितना आया?
टेन वन हाँ नहीं डेसिमल ज़ीरो
वन। बट अब डिवीजन नहीं जाएगा ना, डेसिमल जिंदाबाद, ठीक ना। डेसिमल आ गया, डेसिमल रखने से किसकी पावर आ जाती है?
ज़ीरो लगाने
जीरो लगाने की। बताओ टू से कितने बार?
five
five बार। टेन से टेन कैंसिल, बोलो आंसर कितना आ गया?
fifteen point five
fifteen point five. मतलब डिवाइड करने पर यहाँ पर मैं कितना आंसर लिखूंगा?
fifteen point five
fifteen point five centimetre.
metre और आधा fifteen point five
बोलो क्लियर है? सो करेक्ट आंसर कितना हो गया? Fifteen point five centimetre. समझ में आ गया ना? इस तरीके से ये पेरीमीटर हो गई और ये क्या हो गई हमारी semi perimeter.
semi perimeter
तो निकालना सीख लिया अपन ने पेरीमीटर और सेमी perimeter, ठीक है ना।
semi perimeter
चलिए <clears throat> बहुत अच्छी बात है। अब देखते हैं जी, अब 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 क्या देखते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं। चलो जी एक और क्वेश्चन देखते हैं। मान लीजिए आपके पास एक ट्रायंगल है, <clears throat> okay, इस ट्रायंगल की साइड है सिक्स सेंटीमीटर। कितने सेंटीमीटर?
six centimetre
six centimetre. इसकी साइड है नाइन सेंटीमीटर, ओके, और इसकी साइड है zero point two metre, zero point two metre.
metre
Yes, हाँ बिल्कुल ध्यान चला गया भाई साहब, ये मीटर है। क्या है ये?
metre centimetre centimetre metre.
अच्छा ये किस में है, ये किस में है और ये किस में है?
इसको निकालना पड़ेगा मीटर पे।
भाई तो रूल कहता है कि सबको सेम बदल लो, तो मीटर को किस में बदल लिया जाए?
Two thousand centimetre
centimetre में बदल लिया जाए। आराम से, जल्दबाजी नहीं, इसको किस में बदल लिया जाए?
centimetre
centimetre में। तो हम जानते हैं कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं?
one thousand one hundred
बिल्कुल गलत, hundred centimetre. कितने सेंटीमीटर?
hundred
hundred centimetre. तो हमारे पास कितने मीटर है? Zero point two metre.
two
तो जीरो पॉइंट टू मीटर को सेंटीमीटर बदलने के लिए किसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? हंड्रेड का। तो जीरो पॉइंट टू मल्टीप्लाई बाई कितना?
hundred.
Hundred. अब मैंने आपको डेसिमल कन्वर्जन सिखा रखा कि नहीं सिखाया?
हाँ तोड़ दो one one zero cancel
हाँ भाई साहब, तोड़ दो, डेसिमल गया, नीचे कितना आएगा और ये कितना? zero से जीरो, ऊपर कितना बचा? टू, इंटू कितना?
ten
ten. Answer कितने सेंटीमीटर?
point twenty centimetre
ये लो। तो जीरो पॉइंट टू मीटर जो था उसको हटा करके आप क्या लिख सकते हो? Twenty centimetre.
twenty centimetre
अब निकालो पेरीमीटर, तीनों साइड का सम छः प्लस नौ प्लस कितना? ट्वेंटी। अब zero point two मत रख देना क्योंकि सब कुछ सेंटीमीटर में चल रहा है।
twenty cent
चल रहा है कि नहीं चल रहा?
चल रहा
अपॉन में कितना? अपॉन में कुछ नहीं क्योंकि अभी तो पेरीमीटर निकाल रहे हैं। बोलो यस और नो। तो छः और नौ कितना हो गया?
fifty fifteen plus twenty
fifteen हो गया, और प्लस कितना? ट्वेंटी। तो आंसर कितना हो गया? Thirty five centimetre.
thirty five metre.
आ गया समझ में ना?
हाँ
अब निकालते हैं इसकी सेमी पेरीमीटर। क्या निकालते हैं इसकी?
सेवन
सेमी पेरीमीटर। तो अपन जानते हैं कि semi perimeter equal to perimeter का हाफ। बोलो यस और नो।
हाँ
तो पेरीमीटर अपनी कितनी आई? थर्टी फाइव सेंटीमीटर आई ना।
थर्टी फाइव
अपॉन में कितना करेंगे?
Two
to. तो चलो आ जाओ भाई डिवीजन कर लें, अपन को तो बनने लग गया है। थर्टी फाइव में टू का डिवाइड किया, बोलो टू बन जा, कितना बचा, कितना आया?
two one
टू सेवन जा fourteen, कितना बचा?
seven fourteen one decimal zero
अब नहीं जाएगा ना, decimal ले लिया तो किसकी पावर आ गई? zero लगाने की। टू कितने बार? फाइव बार। टू फाइव जा कितना?
five bar ten seventy point five centimetre.
टेन। answer बोलो कितना आया? Seventy point five centimetre. Clear है?
हाँ
तो इस तरीके से आपने देख लिया सेमी पेरीमीटर निकालना और पेरीमीटर भी निकालना।
निकाल।
अच्छा ये बताओ कि केवल आप ट्रायंगल की पेरीमीटर निकाल सकते हो या किसी की भी निकाल सकते हो?
किसी की भी।
बिल्कुल सही, क्योंकि बाउंड्री है। मान लो ये भाई ये दिया गया आपको, ओके, ये क्या दिया गया, इसको क्या बोलते हैं? क्वाड्रिलेटरल। क्या बोलते हैं?
क्वाड्रिलेटरल
क्योंकि इसके चार कोने हैं। कितने कोने हैं? चार। ये देखो एक कोना ये है, एक कोना ये है, एक कोना ये है और एक कोना ये है।
और स्क्वायर
हम्म, स्क्वायर देखो क्वाड्रिलेटरल में कुछ भी हो सकता है। क्वाड्रिलेटरल में स्क्वायर भी होता है, क्वाड्रिलेटरल में पैरेललोग्राम भी होता है। क्वाड्रिलेटरल मतलब चार कोने वाली चीज, चार कोने वाली चीज।
चीज़।
उसमें आपके पास में ये भी हो सकता है, उसमें आपके पास में ये भी हो सकता है, ओके, उसमें आपके पास में ये भी हो सकता है, उसमें आपके पास में काइट भी हो सकता है।
डायमंड शेप अच्छा समझ गया।
काइट का एक कोना बड़ा रहता है, एक कोना छोटा रहता है, समझ में आया ना? तो कुछ भी हो सकता है। और <clears throat> तो इस तरीके से ये सारी चीज़ होती है। और उसमें आपके पास में ये भी हो सकता है, हम्म, ये, ठीक है ना। तो ये क्वाड्रिलेटरल है। क्या है ये?
क्वाड्रिलेटरल
और क्वाड्रिलेटरल मतलब चार कोने की चीज़, चार कोने की चार कोने की ज्योमेट्री है ना, वो कुछ भी हो सकती है।
कोई भी चीज़।
तो ये सब के सब क्या है? क्वाड्रिलेटरल है।
क्वाड्रिलेटरल
ये क्वाड्रिलेटरल के केस है, समझ में आया ना? क्लियर हो गया ना? जैसे कि भाई दुकान में जाते हैं ना तो अपन बोलते हैं भाई साहब जंक फूड खाना है। क्या खाना है?
जब
अब जंक फूड में पिज्ज़ा भी आता है, बर्गर भी आता है, हॉट डॉग भी आता है, पेटिस भी आता है, कुछ सब आरे आते हैं ना सब। तो ये क्या हो गया अपने तरीके से एक हो गया क्वाड्रिलेटरल। अब क्वाड्रिलेटरल के अंदर स्क्वायर भी हो सकता है, रेक्टेंगल भी हो सकता है, रोहम्बस भी हो सकता है, पैरेललोग्राम भी हो सकता है, ट्रिपेजियम भी हो सकता है।
ये क्या होता है?
अरे भाई साहब ये सब के सब क्वाड्रिलेटरल होते हैं। क्या होते हैं?
इतना तो नहीं गया मैं।
अभी आएंगे अपन इतने अंदर। तो ये सबके सब क्या होते हैं? क्वाड्रिलेटरल। क्या होते हैं?
क्वाड्रिलेटरल
इसीलिए मैं ज़्यादा अंदर नहीं जा रहा था, तो मैं ऊपर ऊपर की बात कर रहा हूँ कि मेरे पास ये क्या है, एक क्वाड्रिलेटरल।
क्वाड्रिलेटरल क्वाड्रिलेटरल
ये क्या है? चलो क्वाड्रिलेटरल, इसका नाम दे दो ए, इसका नाम बी, इसका नाम सी और इसका नाम, चलो इसकी पेरीमीटर ये दिया है सिक्सटीन, ये दिया है टेन, समझ गया ना, ये दिया है बारह और ये भी कितना दिया है ten.
D ten
चलो अपन को इसकी पेरीमीटर ज्ञात करनी है तो कैसे निकालेंगे? Perimeter equal to sixteen plus ten plus twelve plus ten.
sixteen plus ten plus twelve plus ten हाँ कुछ नहीं।
बोलो कर लोगे ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? तो सिक्सटीन और टेन और ट्वेल्व, ट्वेल्व और टेन को जोड़ दो, sixteen ten plus twelve plus ten, two plus six कितना हुआ? Eight.
Eight four forty eight centimetre.
One two three N कितना हो गया? four. Answer कितने centimetre? Forty eight Centimetre. तो ये हो गई पेरीमीटर। क्या हो गई?
Perimeter. बेटा पेरीमीटर का मतलब होता है बाउंड्री। पेरीमीटर का मतलब बाउंड्री।
बाउंड्री।
बाउंड्री मतलब तुम कितने इसके यहाँ पर इसका आउटर बाउंड्री कितनी है, इसकी बाहर की बाउंड्री कितनी है, लंबाई, टोटल प्लॉट की लंबाई, टोटल फील्ड की लंबाई, मतलब ओवरऑल बाउंड्री। समझ में आया ना? अब अगला कंसेप्ट हम आपको बता रहे हैं एरिया। क्या बता रहे हैं?
एरिया।
एरिया। यस, आपको हम बता रहे हैं एरिया, ठीक है ना। तो एरिया का मतलब होता है बेटा कि बाउंड्री के अंदर कितनी जगह है, ये देखिए,
ये कैसे निकालते
हाँ, इसे कहते हैं एरिया। क्या बोलते हैं इसे?
एरिया।
एरिया। जैसे आप अपने घर का क्या करोगे, रहोगे कहाँ पे? एरिया पे। कहाँ पे रहोगे?
एरिया में एरिया में
एरिया पे। बट घर जब आपका बना होगा, घर के आप अगर घर की फेंसिंग करवाओगे तो कहाँ करवाओगे? बाउंड्री पे। कहाँ करवाओगे?
बाउंड्री पे।
बाउंड्री पे। बाड़ा लगवाओगे तो कहाँ लगवाओगे? बाउंड्री पे।
बाउंड्री पे।
फेंसिंग करवाते हैं ना लोग अपने खेत की, यस और नो।
हाँ।
बट अपना खेती कहाँ करेंगे? उसके अंदर। खेती कहाँ करेंगे? उसके अंदर।
के अंदर।
तो आपको बताना है ये वाला जो इस, इस वाला जो रीज़न होता है, ये इसकी, इसका रीज़न निकालना पड़ता है हमको। इस रीज़न को बोलते हैं एरिया। क्या बोलते हैं इसको?
एरिया।
एरिया। समझ में आया ना? तो आपको एरिया का फॉर्मूला जानना पड़ेगा, ट्रायंगल का एरिया, ट्रायंगल का Area.
Area.
आइए तो अपन पढ़ जाते हैं आपको ट्रायंगल का एरिया। तो टॉपिक क्या अपना आज का? Area of the triangle, area of the triangle.
Of the triangle.
बेटा बहुत अच्छे से समझना एरिया ऑफ the triangle क्या होता है। एरिया ऑफ द ट्रायंगल होता है बेटा one upon two half multiply by base multiply by height, ठीक है, half multiply by base multiply by height, ठीक है ना।
अरे बाप। तो बेस क्या
समझो भाई साहब, multiply by base multiply by height, one upon two base okay into height का दूसरा नाम होता है एल्टीट्यूड। क्या नाम होता है? एल्टीट्यूड, समझ गए ना।
और हाइट
और जो 90 डिग्री पर हो लाइन, जो, जो साइड 90 डिग्री पर हो उसी को हाइट बोलते हैं। हाइट कौन होती है? हाइट कौन होती है? जो साइड कितनी डिग्री पर हो?
नाइन्टी डिग्री नाइन्टी डिग्री
90 डिग्री पर हो, उसे हम क्या बोलते हैं? हाइट बोलते हैं। आई बात समझ में? चलो कोई बात नहीं, देख लेते हैं भाई साहब अपन। जो साइड 90 डिग्री पर उसे हम क्या बोलते हैं? हाइट बोलते हैं। चलो एग्जाम्पल देते हैं। देखो जैसे मान लो अपने पास एक ट्रायंगल है, ये अपने पास एक ट्रायंगल दिया गया है, ओके, ये है ए, ये मान लो दिया गया है 12, ओके, ये दिया गया है 10, ये दिया गया है 16, ओके, और ये हो गया 12, ये हो गया 10, ये हो गया 16, और यहाँ से ये इसकी दी गई है परपेंडिकुलर।
दस
क्या दिया गया है ये?
परपेंडिकुलर
परपेंडिकुलर मतलब एक ऐसी साइड जो सामने वाले पर कितने डिग्री पे हो? 90 डिग्री पर हो, समझ गए ना।
नाइन्टी डिग्री
तो बेटा मेरे याद रखना, परपेंडिकुलर का ही नाम होता है हाइट। हाइट मतलब ऊंचाई। इस ट्रायंगल की ऊंचाई कितनी होगी? इतनी होगी कि नहीं होगी? ये इतना ऊंचा है ना।
हाँ।
जैसे मान लो तुमने कोई तंबू बनाया तो तंबू कितना ऊंचा होगा? वो जितने बांस से ऊपर कसा होगा ऊपर, तंबू यानी टेंट है ना, तो ये इसकी हाइट हो गई।
Ten
तो परपेंडिकुलर को ही क्या बोलते हैं? हाइट।
height
और हाइट को ही दूसरा नाम क्या है? एल्टीट्यूड। क्या नाम है बेटा?
altitude
altitude. तो मैंने क्या बताया बेटा, एरिया का फॉर्मूला मैंने क्या पढ़ा है तुमको? One upon two base
one upon two multiply by base Multiply by height या फिर
height, समझ गए ना। सुनो अब भाई साहब, बेस क्या होता है? जिस लाइन पर 90 डिग्री बने उसको बोलते हैं बेस। इसको क्या बोलते हैं? बेस। मान लो ये ट्रायंगल एबीसी है, यहां बताओ किस लाइन पर 90 डिग्री बन रहा है, किस लाइन पर, किस लाइन पर 90 डिग्री बन रहा है?
इस लाइन
ए बी पर कि बी सी पर कि ए सी पर?
बीसी
बिल्कुल सही। तो वन अपॉइंट टू बेस क्या होगा? बी सी। क्या होगा?
अच्छा
जिस पर 90 डिग्री आकर के, जिस पे ये खूंटा खड़ा रहे उसको बोलते हैं बेस। समझ गए ना?
इस पर साधारण
हाँ, जिस पर साधार है उसको क्या बोलते हैं?
बेस
बेस। और हाइट का नाम क्या है इसका? एसी, सॉरी एसी नहीं है, ये हाइट का नाम है, ये हाइट का, ये हाइट है इसका।
बी
मैंने यहाँ पर कोई नाम तो दिया नहीं, क्या नाम दे दूँ बोलो? डी नाम दे दूँ? तो हाइट क्या हो गई? एडी। क्या हाइट हो गई?
एडी हाँ
एडी। चलो आ गया समझ में ना। अब मान लो मैंने आपको हाइट कितनी दे रखी है, यहाँ पे मैंने आपको हाइट दे रखी है आठ मीटर, आठ सेंटीमीटर। कितने सेंटीमीटर?
आठ सेंटीमीटर
चलो तो एरिया निकालते हैं। तो वन अपॉइंट टू, बोलो बीस, बी सी कितना है?
बीस
बी सी कितना दिया मैंने आपको, कितने सेंटीमीटर?
सिक्सटीन
बिल्कुल सही, सिक्सटीन सेंटीमीटर। इंटू ए डी कितने सेंटीमीटर बोलो?
एडी
हाँ, ए से लेके डी ये परपेंडिकुलर
एट सेंटीमीटर यस
एट सेंटीमीटर बोलो, यस और नो? एट सेंटीमीटर। दो से कितने बार कटेगा? सिक्सटीन, एट बार कटेगा।
एक बार कटेगा eight into eight sixty four
तो एट इंटू एट कितना? sixty four. okay, और सेंटीमीटर एक बार और सेंटीमीटर दो बार क्या होगा? Centimetre square, centimetre square, क्योंकि जब आप दो नंबर का मल्टीप्लाई करते हो एक्स इंटू एक्स का, तो क्या बनता है?
centimetre square
एक्स का square.
square
Yes और नो? याद है टू इंटू टू बराबर होता है टू का square.
square
तो x in centimetre into centimetre क्या हो जाएगा? सेंटीमीटर का, कोई दिक्कत बन जाएगा।
square नहीं बिल्कुल
तो ये कहलाता है आपका ट्रायंगल का एरिया, ये कहलाता है ट्रायंगल का एरिया।
area
चलो तो आ जाओ एक बार फिर से हो जाए ट्रायंगल का एरिया एक क्वेश्चन, ठीक है ना। ये आपके पास में एक ट्रायंगल मैंने आपको दे दिया, ये फाइव है, ठीक है, ये थ्री है और ये four है।
four
ये कैसा ट्रायंगल? राइट एंगल ट्रायंगल। बोलो यस और नो। ये बी है और ये सी है। चलो बताओ इसका एरिया कितना होगा। एरिया का फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ, बोलो क्या होता है? One upon two base into कितना?
one upon two base height
Height, base into height. Okay done, one upon two base into height. तो यहाँ पे ओए भाई चलिए ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, one upon two base into height. So बेटा यहाँ पे हो गया वन अपॉन टू। बोलो इस क्वेश्चन में बेस कितना दिया है? बेस कौन सा है बेटा जिस पर परपेंडिकुलर गिरे?
four centimetre
हाँ बेस यहाँ पे फोर है। बेस है यहाँ पे कितने सेंटीमीटर?
four centimetre
four. Perpendicular कितना है बेटा इस क्वेश्चन में?
perpendicular
height कितनी है बताओ, हाइट कितनी है?
नहीं पता।
अरे क्यों नहीं पता भाई, हाइट यही तो है परपेंडिकुलर जो गिर रहा है, गिर रहा है कि नहीं गिर रहा है?
Three three centimetre three centimetre
तो हाइट कितनी हो गई? three centimetre, yes और नो? तो टू से कितने बार कट गया? टू बार कट गया, और टू थ्री या कितना हो गया? सिक्स। यूनिट क्या आएगी? Centimetre square, centimetre square.
square square
Clear हुआ कि नहीं हुआ? तो इस तरीके से ये ट्रायंगल का एरिया आ गया। चलो अगला क्वेश्चन देखता हूं मैं। ये, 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 ओके, और ये है भाई साहब 90 डिग्री। ओके, ये कितने का है? ये चार का है, मान लो ये तीन है, ये छः है और ये सात है। चलो बताना है आपको एरिया ट्रायंगल का। इसका नाम है ए, ये है बी और ये है सी। एरिया इक्वल टू होता है one upon two base multiply by height, base into height. Okay, one upon two, बोलिए यहाँ पर बेस कितना है?
six
base कितना है?
six centimetre
नहीं, बिल्कुल गलत। यहाँ पे देखिए बेस ये बनेगा, क्योंकि बेस वो होता है जिस पर, जिस पर आपको पता होता है कि एल्टीट्यूड क्या है, तो इसका बेस ये बनेगा सेवन। बेस क्या बनेगा?
seven
seven. ये बन गया बेस सेवन बन गया। और इस पर हाइट कितनी है बताइए? फोर। हाइट कितनी है?
four
four. तो one upon two seven into four, तो वन अपॉन टू से टू से टू क्या हो गया? कैंसिल। तो answer seven to जा कितना?
cancel
Fourteen centimetre स्क्वायर।
fourteen centimetre का
समझ में आ गया? तो आपको ध्यान से देखना पड़ेगा बेस कौन सा है और हाइट कौन सी है। समझ गया ना? जिस पर परपेंडिकुलर गिरता है वो बेस होता है, और जो खुद 90 डिग्री पे बनाता है वो क्या होती है? हाइट। क्लियर है ना? वैसे आप छोटी क्लास में अभी तो आपको ऐसे ही वाला क्वेश्चन आएगा, ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगा। आपको क्वेश्चन ऐसा आएगा, ओके, ये होगा ट्रायंगल ए, ये होगा ट्रायंगल बी और ये होगा ट्रायंगल सी।
C
ये लो, और ये इस पर ऐसे गिर चुका है 90 डिग्री। ये, ये क्या हो गई? हाइट। क्या हो गई?
height
height. समझ गए ना? तो ये हाइट हो गई। तो अपने पास मान लो ये नाइन है, ओके, ये थ्री है, ये टू है, ये कितना है अपने पास में? फाइव है।
five
okay, चलो तो आपको बताना है कि ट्रायंगल का एरिया कितना होगा। ओके, तो area of the triangle, area equal to one upon two base into height.
one upon two multiply base into height
Okay, one upon two. तो इस ट्रायंगल में बोलो बेस क्या है?
base है nine centimetre
nine centimetre. तो बिल्कुल बेस यहाँ पे नाइन सेंटीमीटर है और height कितनी है?
height है three centimetre
three centimetre. Okay, तो नाइन थ्री जा कितना हो गया? Twenty seven centimetre square upon कितना?
twenty seven centimetre का स्क्वायर पॉइंट टू
टू, अपॉन टू आएगा। अब इसको सॉल्व कर लेंगे ना, कोई दिक्कत?
हाँ नहीं
तो ये हो गया ट्रायंगल का एरिया। ट्रायंगल का कोई दिक्कत है?
एरिया बिल्कुल नहीं।
चलो जी, बहुत बढ़िया हो गया। तो इस तरीके से आपके पास में ट्रायंगल का एरिया निकालना आपने सीख लिया, one upon two base into height.
Height
एक चीज मैं आपको बता दूं बच्चों की राइट एंगल ट्रायंगल में बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना पड़ता है। राइट एंगल ट्रायंगल में बेस नीचे वाला होता है और हाइट ऊपर वाली होती है। ओके, इसमें ढूंढना नहीं पड़ता है कि कहाँ 90 डिग्री, सीधे बेस ये वाला और हाइट ये वाली।
क्लियर हुआ ना? तो अगर ये मान लो बारह दिया है, ये दिया है तेरह, ये दिया है कितना पंद्रह।
हाँ। पंद्रह।
ओके, तो अपने पास कितना होगा area? Area equal to one upon two. बोलो बेस कितना है? थर्टीन, और हाइट कितनी है?
थर्टीन।
ट्वेल्व।
ट्वेल्व।
ट्वेल्व से कट गया दो बार, तेरह गुणे छः बार गया ना, टू सिक्स ट्वेल्व, और तेरह गुणे छः कितना होता है?
हाँ छः
Seventy eight centimetre square.
seventy eight centimetre का स्क्वायर।
ये हो गया आपका एरिया। क्लियर है? कोई दिक्कत?
बिल्कुल नहीं।
ओके, अब आइए हम आपको ट्रायंगल के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम पढ़ा रहे हैं। किस ट्रायंगल के बारे में? राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में। राइट एंगल Triangle के बारे में।
Triangle.
इस थ्योरम का कमाल ये है बच्चों कि आपको अगर दो साइड दी गई हो तो तीसरी साइड आप पता कर लोगे। अब ये थ्योरम क्या कहती है, देखिए ये थ्योरम कहती है राइट एंगल ट्रायंगल है ना, ये 90 डिग्री बन रहा है ना, ये कितने डिग्री है बोलो? 90 Degree.
Ninety degree.
90 degree का ट्रायंगल क्या कहलाता है? Right angle triangle.
Right angle triangle.
अब मान लीजिए ये ट्रायंगल है, ए है, ये बी है और ये क्या है?
C.
सी है। ध्यान से देखिए इसकी सबसे बड़ी साइड क्या है? ए B की ए सी की B C?
S A C.
A C. सबसे बड़ी साइड कौन सी है?
A C.
ए सी। तो ये थ्योरम कहती है, ये रूल कहता है, अभी आप थ्योरम समझो, इसको रूल बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
Root
ये रूल कहता है कि सबसे बड़ी साइड का जो स्क्वायर होता है वो बाकी की साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। मतलब बाकी की साइड क्या बची? ए बी का स्क्वायर और प्लस बी सी का स्क्वायर। बोलो आया समझ में कि नहीं आया? ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का square.
B C plus
चलो एक क्वेश्चन करते हैं तब आपको और अच्छा समझ में आएगा। मान लीजिए आपके पास एक कोई राइट ट्रायंगल है, इसकी एक साइड है ट्वेल्व, एक साइड है और एक साइड क्या है थर्टीन, जिनके बीच में राइट एंगल बन रहा है, बन रहा है।
twelve. Thirteen.
आपको बताना है कि इसकी सबसे बड़ी साइड क्या होगी। इसका नाम दे दिया है ए, इसका नाम दे दिया बी, इसका नाम दे दिया सी।
A C.
तो अभी आपने थ्योरम पढ़ी कि भैया सबसे बड़ी साइड क्या होती है? ए सी, ये वाली साइड है नहीं, अब बना सकते हो, नाम कुछ भी दे दो तो, बट ध्यान से देखना कि कौन सा नाम दिया है।
A C होती ही है कि बना सकते हैं अपन।
अब आपने इसका नाम अलग दे दिया तो भाई उसके नाम के हिसाब से चेंज कर देना। मान लो आपने इसका नाम अलग दे दिया, इसका नाम आपने बी दे दिया, इसका नाम सी दे दिया, इसका नाम क्या दे दिया, चलो इसका नाम आपने ए दे दिया और इसका नाम क्या दे दिया, सी दे दिया। बोलो यस नो।
यहाँ B
अब सबसे बड़ी साइड कौन सी होगी? B C. तो रूल क्या लगेगा? सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर बराबर बाकी ये दो छोटी साइड, तो छोटी साइड कौन सी बन गई? ए बी बन गई और प्लस ए सी।
A B plus plus A C.
बोले यस और नो।
हाँ।
ये दो छोटी साइड बच गई। आपको कौन सी साइड निकालना है? ये साइड निकालना, निकालना कि नहीं निकालना?
हाँ।
ये साइड निकालना है ना। ओके, जो चीज पता नहीं रहती maths में अपन उसको क्या मान लेते हैं?
X
x. तो एक्स मान लो थोड़ा अच्छा लगेगा, तो बी सी की जगह क्या मान लिया? एक्स।
X
x का स्क्वायर इक्वल टू बोलो ए बी कितना है? थर्टीन है कि नहीं है?
A B thirteen thirteen का स्क्वायर ट्वेल्व।
thirteen का स्क्वायर, और ए सी कितना भाई साहब? ट्वेल्व। बोलो है कि नहीं है?
हाँ है।
ट्वेल्व का स्क्वायर। क्लियर हुआ? तो x का square equal to thirteen square कितना होता है भाई साहब? One sixty nine.
One sixty nine.
और ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है? One forty four.
One forty four.
तो ऐड कर दो one sixty nine plus one forty four, नौ चार कितना हो गया?
One forty four.
तेरह।
One three one seven seven four.
okay, आ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम लोगों ने क्या लिया यहाँ पे? तेरह बारह नौ चार तेरह, ठीक है। थोड़ा सा कुछ अलग ले लूँ क्या इसको? आ, बारह, पंद्रह, सत्रह, दो सौ पच्चीस। ओके, थोड़ा सा मैं चेंज कर दूँ बच्चों क्वेश्चन को, हल्का सा आपकी सुविधा के लिए। मैं यहाँ पर फिफ्टीन ले रहा हूँ। कितना ले रहा हूँ?
Fifteen
fifteen. तो चलिए भाई साहब, यहाँ पे हो जाएगा कितना, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा क्वेश्चन में। X square equal to, x square equal to A B, A B मतलब बेटा कितना, फिफ्टीन का स्क्वायर, बोलिए ऐसा नो, और ये कितना, ट्वेल्व का स्क्वायर, ठीक है ना।
का स्क्वायर ट्वेल्व का स्क्वायर
हम्म, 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 थोड़ा सा और चेंज करो भाई साहब, अभी भी मज़ा नहीं आ रहा है।
अरे
यहाँ सेवन ले लो, क्या ले लो, सेवन, अब ठीक है मेरे हिसाब से।
सेवन
चलिए जी,
और चेंज
नहीं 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 नहीं, सोच रहा हूँ, चलो कितना, वन फोर्टी फोर उनचास,
seven seven
हम्म anyway चलो अब जो ले लिया तो ले लिया, कोई बात नहीं, अब आगे चेंज नहीं करेंगे। चलो तो सेवन का स्क्वायर कितना हुआ, forty nine, और ये हो गया वन forty, बोलो ठीक है।
forty nine one forty four हाँ sir
अब इसको हम भाई ऐड कर देते हैं, क्या कर देते हैं, add कर देते हैं।
add
तो वन फोर्टी फोर और यहाँ पे, यहाँ पे फोर्टी नाइन, नौ और चार कितना हो गया, थर्टीन, बोले यस और no,
forty nine one ninety three answer
one ninety three. तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आया, one ninety three.
three
But अब आपको चाहिए क्या है, एक्स चाहिए, क्या चाहिए है, x चाहिए।
X X
तो एक नया रूल सीखे आपको मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, एक्स स्क्वायर इक्वल टू आया है वन नाइन्टी थ्री, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, स्क्वायर हटता है तो सामने वाले पे लगता है स्क्वायर रूट, क्या लगता है, और ये होता है वन नाइन्टी थ्री, क्या हो गया वन नाइन्टी।
three square one ninety three one ninety three
बस आप इतना ही छोड़ करके आ जाइए, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। चलिए एक और क्वेश्चन आपको मैं कराता हूं, तब आपको और ज़्यादा फीलिंग आएगी। मान लीजिए
sir square root निकालना ही नहीं उसका।
उसका स्क्वायर रूट आपको नहीं निकालना, क्योंकि स्क्वायर रूट आपको वो निकालने जो आपको रटे रटाए हैं, किस जो आपको रटे रटाए हैं। कौन कौन से स्क्वायर रूट आपको रटे रटाए मैं आपको बता देता हूँ। वन का स्क्वायर रूट क्या होता है, रूट फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है, टू, याद है।
वन टू हाँ two three
फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है, to, nine का स्क्वायर रूट क्या होता है, और सिक्सटीन का स्क्वायर रूट क्या होता है, twenty five का स्क्वायर रूट क्या होता है, five.
four five
समझ में आया ना, क्योंकि ट्वेंटी फाइव, फाइव के स्क्वायर से बनता है इसलिए ट्वेंटी फाइव।
five five या twenty five
थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट क्या होता है, और, और इसके बाद फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट क्या होता है,
six six seven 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 forty nine
eight, sixty four का स्क्वायर रूट क्या होता है, eighty one का कितना होता है, और हंड्रेड का कितना होता है, ten, one twenty one का कितना होता है, eleven, okay, one forty four का कितना होता है, twelve, ऐसे, ओके, वन सिक्सटी नाइन का कितना होता है, thirty, thirteen, sorry thirteen, okay, और वन नाइन्टी सिक्स का कितना होता है, फोर्टीन।
eight eight nine ten one two eleven twelve thirty thirty fourteen
तो आपको ट्वेंटी तक स्क्वायर रूट और ट्वेंटी तक स्क्वायर आपको याद होने चाहिए, ओके। तो आपका होमवर्क क्या है, मैं अपने पहले भी मैंने आपको बोला है कि ट्वेंटी तक स्क्वायर और ट्वेंटी तक स्क्वायर रूट आप याद कर लीजिए। तो देखिए स्क्वायर कैसे करते हैं, वन का square equal to one, two का square equal to four, three का square equal to नाइन।
one four nine
ऐसे करते करते यहाँ पे आएगा टेन का स्क्वायर कितना आएगा? हंड्रेड।
hundred
फिर एलेवन का स्क्वायर कितना? वन ट्वेंटी।
one twenty one
और लास्ट में ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होगा? फोर हंड्रेड। कितना होगा?
four hundred four hundred
square four hundred. अब इसी तरीके से इसका उल्टा, भाई वन का स्क्वायर वन है तो वन का स्क्वायर रूट कितना होगा?
one two
four का स्क्वायर रूट कितना होगा? hundred का स्क्वायर रूट कितना होगा?
ten
और लास्ट में under root four hundred, four hundred का स्क्वायर रूट कितना होगा?
twenty
twenty. समझ गया ना? मतलब स्क्वायर करना मतलब दो बार मल्टीप्लाई करना और स्क्वायर रूट करना मतलब उसका उसका उल्टा करना, ठीक है ना?
उसका उल्टा।
तो ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब अपन चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। मान लीजिए आपके पास में कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, ये लीजिए, ये कोई राइट एंगल ट्रायंगल है।
ट्रायंगल है।
आपके पास ये साइड दी गई है थ्री और ये साइड दी गई है कितनी?
फोर
फोर। आपको ये साइड पता नहीं है तो आपने इसका नाम तो पहले दे दो ए, बी और सी।
ए बी सी
इसका नाम पता नहीं है, आपने क्या मान लिया?
एक्स
एक्स। अब आज लगाते हैं अपन PYTHAGORAS THEORAM. PYTHAGORAS THEORAM, अभी यही तो मैंने पढ़ाई तुमको रूल, जो मैं रूल पढ़ा रहा हूँ, पाइथागोरस ही तो नाम है, 90 डिग्री पे लगता है, लगता है कि नहीं लगता?
ये कौन सी? नाइन्टी डिग्री पे इन दोनों का स्क्वायर
हाँ चलिए, तो क्या कहेगा? सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर, सबसे बड़ी कौन है? एक्स।
एक्स
एक्स का स्क्वायर इक्वल टू बाकी की बची दो साइड का स्क्वायर। बोलो थ्री का स्क्वायर plus कितना?
ए प्लस थ्री का square
फोर का स्क्वायर। बोलिए यस और no.
yes nine sixteen
X square, three का स्क्वायर कितना होता है और फोर का square कितना? X square equal to nine plus sixteen कितना हुआ? ट्वेंटी।
twenty five yes
बोले यस और नो। तो x equal to under root twenty five, twenty five का स्क्वायर रूट क्या होता है?
twenty five five five
फाइव। वेरी गुड। मतलब ये साइड कितने सेंटीमीटर होगी?
five centimetre
five centimetre. आ गया समझ में? अब क्वेश्चन बोलेगा इसकी PERIMETER निकालो, तो पहले साइड फाइंड करवाइए आपसे, फिर क्या निकलवाएगा? PERIMETER। तो PERIMETER equal to three plus four plus five होगा कि नहीं होगा?
five twelve twelve centimetre perimeter twelve centimetre
क्योंकि ये थ्री है, ये फोर है, फाइव है। तो आंसर कितने सेंटीमीटर? twelve centimetre. बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
आराम से कुछ नहीं।
एनी प्रॉब्लम? चलिए बहुत बढ़िया।
और स्क्वायर का इतने
चलिए एक और क्वेश्चन लेता हूं। देखिए एक और क्वेश्चन मैं यहाँ पर ले रहा हूं। चलिए मान लीजिए आपके पास में ये साइड आपके पास में दी, ये राइट एंगल ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल है?
Right angle
right angle triangle. आपके पास में यहाँ पर एक साइड दी गई है थर्टीन, क्या दी गई है?
thirteen
thirteen, ठीक है, ना ना ना, ये दी गई है थर्टीन, ये कितनी दी गई है? थर्टीन, और ये दी गई है ट्वेल्व, ये कितनी दी गई है?
twelve
आपको ये वाली साइड इस बार फाइंड करनी है, तो ना देखिए अभी तक मैंने आपको ये फाइंड कराई, अब आपको कौन सी साइड फाइंड करनी है? ये वाली। तो जो पता नहीं उसको क्या मान लिया आपने?
x
x. अब लगा दीजिए PYTHAGORAS THEORAM। तो PYTHAGORAS THEORAM क्या कहती है? सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर। तो थर्टीन का स्क्वायर इक्वल टू छोटी वाली साइड का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर।
equals का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का square
okay, अब थोड़ी सी और maths लगेगी। ये कितना हो जाएगा? One sixty Equal to x square plus one forty four.
one Nine x का square plus one forty four
अब देखिए आपको एक्स स्क्वायर चाहिए तो एक्स स्क्वायर को इस तरफ अकेला छोड़ लो। अब वन फोर्टी फोर इधर पे क्या है, प्लस, इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, तो one sixty nine minus one forty four, yes और नो।
plus में माइनस four
अब वन सिक्सटी नाइन में से वन फोर्टी फोर माइनस कर दो, बोलो नाइन में से फोर क्या कितना बचा, ये कितना बचा टू, तो कितना आ गया ये twenty five equal to कितना एक्स का स्क्वायर, तो x equal to हो जाएगा square root twenty five, x की value कितनी आएगी फाइव, तो आंसर ये कितना आ गया जी फाइव centimetre.
five two twenty five square five five centimetre
बोलो आ गया ना, है ना बहुत काम की चीज़। तो इस तरीके से आप जो PYTHAGORAS THEOREM का यूज़ करके राइट ट्रायंगल के लिए कोई भी साइड आप निकाल सकते हो, निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो, आ गया समझ में।
आराम
चलिए तो अब एक क्वेश्चन करते हैं जो आपके एग्जाम में आया हुआ है। देखिए इतना पढ़ने के बाद अब हमने क्या सीख लिया, हमने आजकल क्या सीख लिया, आज हमने सीख लिया टाइप ऑफ ट्रायंगल। आज की क्लास में हमने क्या सीखा, types of triangle सीखा ना।
type of triangle
पहली चीज़ हमने ये सीखी टाइप ऑफ ट्रायंगल, दूसरी चीज़ हमने सीखी टाइप्स ऑफ एंगल, दूसरी चीज़ हमने सीखी क्या, types of angle, ठीक ना।
types of angle
तीसरी चीज़ हमने क्या सीखी, PERIMETER निकालना, क्या निकालना, PERIMETER निकालना।
perimeter और एरिया और सेमी PERIMETER
और फिर चौथी चीज़ हमने क्या सीखी, सेमी PERIMETER, क्या सीखी, semi PERIMETER निकालना सीख ली।
सेमी PERIMETER और एरिया एरिया निकालना area
फिर पांचवी चीज़ हमने क्या सीख ली भाई, एरिया निकालना, क्या निकालना, area. और छठवीं चीज़ हमने देख ली PYTHAGORAS THEOREM लगाना, क्या लगाना, PYTHAGORAS THEOREM.
PYTHAGORAS theorem
PYTHAGORAS THEOREM लगाना हमने सीख लिया कि कोई भी राइट ट्रायंगल है तो PYTHAGORAS THEOREM में सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर बाकी की दो साइड के स्क्वायर के जोड़ के इक्वल होता है, मतलब एल स्क्वायर बराबर A square plus B square.
B square
बोले ये हो गया। तो इतनी सारी चीज़ें हमने सीख ली हैं, ठीक है ना। एंगल भी सीख लिया और हमने एरिया PERIMETER ये सब सीख लिया, एरिया निकालना ट्रायंगल का भी सीख लिया। चलिए आइए तो एक क्वेश्चन हो जाए इस पर जो आपके एग्जाम में आया हुआ है। देखिए यहाँ पर नवोदय में क्वेश्चन आया हुआ है, एनवीएस का आया हुआ क्वेश्चन। देखो भाई साहब, जिसके लिए इतनी मेहनत करी आखिर वो वक्त आ चुका है। कह रहा है if two perpendicular sides of a right triangle are five and twelve, कह रहा है ट्रायंगल की दो परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मतलब एक दूसरे पे 90 डिग्री, एक दूसरे पे 90 degree, 90 degree को ही क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर।
ninety degree
कह रहा है किसी ट्रायंगल की दो परपेंडिकुलर साइड कौन कौन सी हैं, 12 हैं और 5 हैं, 12 हैं और 5 है।
perpendicular R
तो भाई साहब ये तो दो परपेंडिकुलर साइड हो गई आपस में, जो एल शेप में है उनको बोलते हैं परपेंडिकुलर साइड्स। क्या बोलते हैं, ये एल शेप में है।
perpendicular side
<coughs> और कह रहा है तीसरी साइड अपन को पता नहीं है, ये लीजिए तीसरी साइड जो भी होगी, मान लो क्या है एक्स, मान लो क्या है, जो चीज़ पता नहीं उसको अपन ने एक्स मान ली।
x x
क्वेश्चन कह रहा है बताइए, ओए ये एक्स हो गई। क्वेश्चन कह रहा है कि बताइए PERIMETER क्या होगी, PERIMETER क्या होगी। अब देखो भाई साहब पहले एक्स निकालना पड़ेगा, क्या निकालना पड़ेगा, तो एक्स निकालने के लिए कौन सी थ्योरम लगेगी, PYTHAGORAS THEOREM.
पहले एक्स की निकाल लेता हूँ। PYTHAGORAS THEOREM
PYTHAGORAS THEOREM क्या कहती है, सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर।
सबसे बड़ी साइड का square x
सबसे बड़ी साइड कौन है यहाँ पे, तो x का स्क्वायर इक्वल टू बाकी की दो साइड का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, बीच में क्या आता है, बीच में क्या आता है प्लस माइनस इंटू डिवीजन, क्या आता है, क्या आता है बताइए बीच में, प्लस आता है ना, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस ये ये वाली साइड का स्क्वायर प्लस ये वाली साइड का स्क्वायर।
plus minus into plus Base
बोले यस और नो?
हाँ।
क्लियर हो गया? कोई दिक्कत? तो बड़ी वाली साइड का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर कितना हुआ? ट्वेंटी फाइव, और ट्वेल्व का कितना हुआ?
Twenty five one forty four
One forty four. तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो गया twenty five plus one fifty four हो गया one sixty.
one sixty nine
okay, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा square root one sixty nine. बोलो वन सिक्सटी नाइन का स्क्वायर रूट क्या होता है?
thirty
बिल्कुल सही। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? थर्टीन। लो तो ये भी आ गया थर्टीन। क्या आ गया?
thirty
अब निकालना है आपको इसका, क्या निकालना है भाई साहब?
perimeter
perimeter. तो perimeter इक्वल तो sum of all the sides. तो पाँच plus बारह प्लस तेरह, तो बारह और पाँच हुआ सत्रह और प्लस तेरह, आंसर कितना हुआ?
thirty thirty centimetre thirty centimetre
thirty centimetre. बोले यस और नो? चलो बातों बातों में मैं अगर इसका एरिया बोल दूं, क्या निकालने को?
area
area. तो एरिया इक्वल टू कितना होता है? Half base into height, half base into height.
half base height base है ट्वेल्व हाइट है फाइव सेंटीमीटर
इसका बेस क्या है बोलो, और हाइट कितनी है? तो फाइव सेंटीमीटर। तो मतलब अगर आपको एरिया निकालना होता तो इस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं थी, है ना।
नहीं हो।
ये नहीं कि एरिया निकालने को आया और ज़बरदस्ती अपन परेशान हो रहे हैं इसको फाइंड होते हुए। समझ गए ना? एरिया किससे निकलता है? एल शेप से। किससे निकलता है?
L shape
ये भी पता हो और ये भी पता हो, बीच में 90 डिग्री हो तो एरिया आपका आ जाएगा। तो वन अपॉइंट टू बेस कितना है बेटा? फाइव, और हाइट कितनी है?
five twelve
ट्वेल्व। okay, सो उल्टा बोल गया, बेस है ट्वेल्व और हाइट कितनी है? फाइव। यस और नो? तो चलो टू से कितने बार कट गया? सिक्स बार। तो answer six five ज़ा कितना?
six bar thirty thirty centimetre square square
Thirty centimetre square, centimetre square. समझ में आ गया? तो बेटा perimeter लंबाई होती वो हमेशा सेंटीमीटर में आती है। किसमें आती है?
centimetre
मगर एरिया जो होता है वो किसमें आता है? सेंटीमीटर स्क्वायर में।
by square
clear हो गया? तो ये देखिए आपका आंसर बन गया थर्टी सेंटीमीटर। क्या बन गया?
thirty centimetre
तो आपका जो क्वेश्चन नवोदय में आया उसका आंसर कितना बन गया?
thirty centimetre
thirty centimetre. Okay, तो चलिए यहाँ पर आज आपकी जो क्लास हुई MENSURATION की, यहाँ पर आपकी लेवल वन की क्लास फिनिश हो चुकी है और आपका होमवर्क आप जान चुके होंगे, ये पूरा का पूरा रिवीजन करना है और आपको प्रैक्टिस कैसे करके लानी है, आपको प्रैक्टिस जो करके लानी है मैं बता देता हूँ कैसी कैसी प्रैक्टिस आपको करके लानी है। आपको निकालनी है perimeter. क्या निकालनी है?
perimeter triangle की
हाँ, आपको ट्रायंगल की perimeter निकालनी है। आपको दस क्वेश्चन करने हैं perimeter के। किसके करने हैं?
आराम से
ओके, साथ ही साथ जो perimeter निकालोगे वहीं पर उसकी सेमी perimeter भी निकाल दोगे, मतलब perimeter का आधा, perimeter का आधा।
सेमी perimeter आधा
फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको निकालना है area of triangle, area of triangle, area of triangle.
उसकी area triangle
तो बहुत ही सिंपल इस टाइप के ट्रायंगल बनाएंगे आप। यहाँ पे ले लेंगे दो, यहाँ पे ले लेंगे तीन, यहाँ पे ले लेंगे छः, और ये परपेंडिकुलर गिरा देंगे, इसका नाम ले लेंगे चार।
छः
क्या ले लेंगे?
चार
now area equal to होता है base into half base into height, half base into height.
height
तो हाफ तो हाफ जिंदाबाद भाई। बेस कौन है यहाँ पे? छः है। बेस कौन है?
छः है छः
छः। और हाइट कितनी है? चार।
चार चार
हाइट कितनी है? चार। तो दो से देखिए यहाँ दो बार कट गया, तो six to जा कितना हो गया?
two times twelve twelve centimetre का
Twelve centimetre square.
समझ में आ गया? तो इस तरीके से आप एरिया निकालेंगे। क्या निकालेंगे? एरिया।
एरिया
फिर इसके बाद आपको लगानी है PYTHAGORAS THEORAM वाले क्वेश्चन। क्या लगाने है? PYTHAGORAS THEORAM. तो अपने मन से कोई राइट एंगल ट्रायंगल ले लेंगे, यस और नो। इसको दो ले लेंगे, इसको चार ले लेंगे, और इसका नाम पता नहीं तो क्या ले लेंगे? एक्स। क्या ले लेंगे? एक्स। ये दो चीज़ें ले लोगे अपने मन से, तीसरी चीज़ एक्स ले लेंगे।
स्क्वायर
अब चलिए PYTHAGORAS THEOREM लगाइए। PYTHAGORAS THEOREM होती है सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर बराबर दो का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर।
दो का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर
तो एक्स स्क्वायर दो का स्क्वायर हो गया चार, और चार का कितना हो गया?
दो का स्क्वायर चार का तीन सोलह
सोलह। तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया? ट्वेंटी। तो एक्स इक्वल टू हो गया अंडर रूट ट्वेंटी।
ट्वेंटी
अब अंडर रूट ट्वेंटी तो अपन को पता है नहीं कुछ, तो सीधे आप इसका आंसर लिख दो, answer under root twenty centimetre.
मीटर।
भाई जो पता होगा उसका बताएँगे, जो नहीं पता उसका अपन नहीं बता पाएँगे। बोलो यस और नो, कोई दिक्कत?
हाँ।
हाँ, तो इस तरीके से आपको ये काम करना है, ठीक है ना। आपका ये काम किसका हो गया? आपका सीधे सीधे आपकी MENSURATION कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे लेवल वन की MENSURATION मैंने आपको बता दी है, ठीक है ना। अगले बार अगली क्लास में मैं आपको पढ़ाऊँगा मित्रों परसेंटेज। क्या पढ़ाऊँगा? परसेंटेज निकालना, है ना, परसेंटेज निकालना। जैसे आप कहते हो ना, मैंने कहा कितना मजा आया स्कूल में, तो आपने कहा फिफ्टी परसेंट मतलब आधा। आप कहोगे टेन परसेंट, आप कहोगे ट्वेंटी परसेंट, ऐसे बोलते हो ना कभी-कभी। तो ये परसेंटेज एक्चुअली होता क्या है, इसकी मीनिंग हम आपको अगली क्लास में पढ़ाएँगे, बट उसके पहले आपको इसका होमवर्क मेरे को पूरा करके चेक कराना पड़ेगा। चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। आपको लेक्चर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा, और ऐसे ही लेक्चर हम बार-बार आपके लिए लेके आते रहेंगे। Till now this is Lokesh sir signing off. Have a nice day. Bye bye बच्चों, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।